मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं कि दुनिया में मॉन्स्टर्स ने कहर बरसाया था। वो इतने खतरनाक थे कि इंसानों का नामो निशान मिट गया। कोई नहीं जानता था कि ये कहाँ से आए। किसी को लगता था कि ये हमारे गलत कामों की सजा है तो किसी को ये जहर वाले बिच्छू या किसी जहरीले कीड़े का काटना लगता था। सच तो ये है कि कोई नहीं जानता था कि आखिर इसके पीछे की वजह क्या है। खैर, इस शहर में Paul नाम का एक सर्वाइवर है। वो दिन में अपने लिए कुछ सामान जुटा रहा था, तभी सायरन बजती है। अपनी जान बचाने के लिए वो भागता है। हर तरफ खतरा था। मॉन्स्टर्स की आवाज़ें और धमाकों का शोर हर तरफ गूंज रहा था। Paul एक खाली घर में घुसकर खतरे के टलने का इंतजार करता है। उसे वहाँ दो बच्चे रोते हुए मिलते हैं। Paul ने उन्हें अपने साथ रख लिया। इस घटना के अब कई साल बीत चुके हैं। दोनों बच्चे अब बड़े हो गए थे और अब Paul की मदद करते थे, मगर रात होते ही उन्हें वापस घर आना पड़ता है, क्योंकि रात में अभी भी मॉन्स्टर्स घूमते हैं। आज भी शाम ढलते ही Paul का बेटा जोसेफ घर आया। उसने अपने डॉग को अंदर किया और खिड़कियां दरवाजे बंद करने लगा, लेकिन Paul बाहर खड़ा था। वो थॉमस का इंतजार कर रहा था, जो कि हमेशा की तरह देर से घर आ रहा था। आते ही वो अपने डैड को सफाई देते हुए बोलता है कि डैड, आपको तो पता है ना कि मुझे फार्म में काम करना कितना अच्छा लगता है। दरअसल वो फार्म उनके पड़ोसियों के थे। Paul उसे वार्निंग देता है कि अगर अगली बार देर हुई तो उसे घर से बाहर जाने की भी इजाज़त नहीं मिलेगी। हम देखते हैं कि डिनर से पहले वो दरवाजे खिड़कियां अच्छे से चेक करते हैं। आज वो नोटिस करते हैं कि उनका डॉग अजीब तरीके से दरवाजे के आसपास चक्कर लगा रहा था। तभी अचानक उनके दरवाजे पे कोई दस्तक देता है। थॉमस और Paul देखने गए कि दरवाजे के पास कौन है, जिससे वो इतने सालों से बचते आए थे, वो अब दरवाजे पे खड़ा है। दरवाजे पे एक बार फिर से खटखटाने की आवाज़ आती है। दरअसल बाहर मॉन्स्टर्स थे जो घर में घुसने की कोशिश कर रहे हैं। Paul और थॉमस पूरी ताकत लगाकर दरवाज़ा बंद रखने की कोशिश करते हैं, लेकिन जोसेफ वहीं पे बैठ के मॉन्स्टर्स के बिहेवियर को नोटिस कर रहा था कि पहली बार उसने 20 सेकंड तक दरवाज़ा खटखटाया, दूसरी बार 10 सेकंड के लिए और आखिरी बार एक बार खटखटाकर चला गया। जोसेफ को लगता है कि पहली बार 20 सेकंड तक खटखटाने पर वो दरवाज़ा टटोल रहा था, दूसरी बार 10 सेकंड की खटखटाहट उसकी पूरी ताकत थी। शायद वो दरवाज़ा तोड़ने की कोशिश में था, पर जब दरवाज़ा नहीं खुला तब एक बार खटखटा के चला गया। Paul ये बातें ध्यान से सुन रहा था। खैर, अच्छी बात यह है कि फिलहाल खतरा टल गया। अगली सुबह निकलकर Paul ने दरवाजे पर मॉन्स्टर्स के नाखून के निशान देखे। Paul और थॉमस दोनों ने ही आज खूब काम किया, लेकिन जोसेफ पूरे दिन घर से बाहर नहीं निकला। Paul ने अंदर जाकर देखा तो जोसेफ एक गाड़ी बनाने में लगा था। वो Paul को बोलता है कि इस रोज रोज के डर से मैं तंग आ गया हूँ, मैं भागना चाहता हूँ यहाँ से, इसीलिए इसे बना रहा हूँ, लेकिन मुझे पता नहीं कि ये काम करेगी भी या नहीं। इसके बाद Paul ने उसमें कुछ ज़रूरी बदलाव करके उसे चलाने लायक बना दिया। इस खुशी में Paul उन्हें कार ड्राइविंग सिखाने के लिए ले गया, लेकिन थॉमस को गुस्सा आता है क्योंकि उसे फार्म पर काम करने जाना था। Paul उसे समझाता है कि आज ये काम ज़्यादा ज़रूरी है। ड्राइविंग ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद Paul दोनों भाइयों को ड्राइविंग के लिए बाहर भेज देता है और खुद घर के दरवाजे की मरम्मत में लग जाता है। जोसेफ अपने भाई की परेशानी से वाकिफ था, इसीलिए वो उसे फार्म के बाहर ही छोड़ देता है, ये बोल के कि तुम यहाँ काम करो, शाम को मैं तुम्हें अपने साथ लेता चलूंगा।
और खुद ड्राइविंग के लिए आगे निकल जाता है। इस बात से थॉमस बहुत खुश है। उधर दरवाजे को ठीक करने के बाद पास ही में बने एक झरने के पास जाके बैठ जाता है। दूसरी तरफ़ शाम होने को थी, इसीलिए थॉमस खुद ही घर की तरफ़ निकल पड़ता है, लेकिन रास्ते में बने कुछ दरारों के पास उसका पैर फिसलने से वो उनमें गिर जाता है, जहाँ कुछ कीड़े उस पर हमला कर देते हैं। वो अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से भागने की कोशिश करता है। उधर हम Paul को देखते हैं कि शाम होने की वजह से वो अपने घर वापस आ गया और घर आके वो देखता है कि आज उसके दोनों बच्चे अभी तक घर नहीं आए हैं। इधर जोसेफ भी ड्राइविंग करते हुए बहुत दूर पहुंच गया था, इसीलिए वो वापस मुड़ता है और फार्म के बाहर पहुंचने पर उसे उसका भाई वहां नहीं मिलता। वो घबराते हुए घर पहुंचता है और अपने डैड को सारी बातें बोलता है। Paul जोसेफ को अंदर रहने को बोलता है और खुद ही अपने डॉग के साथ थॉमस को ढूंढने के लिए निकल पड़ता है। उधर थॉमस जिस दरार में फंसा हुआ है वहाँ चारों ओर बस अंधेरा है। वो अपनी लाइटर से थोड़ी सी आग जलाकर अपने आसपास देखने की कोशिश करता है। तभी उसे वहाँ एक अजीब सा काला सा हाथ दिखाई देता है और इस मॉन्स्टर के हमला करने से पहले ही थॉमस अपनी जेब से छोटा सा चाकू निकालकर उस काले हाथ पर हमला कर देता है। मॉन्स्टर तड़पते हुए दरार से बाहर निकलने की कोशिश करता है कि तभी पीछे से एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर आके थॉमस का मुंह अपने मजबूत जबड़ों में जकड़ लेता है, जिससे थॉमस को सांस लेने में तकलीफ होने लगती है। उसी समय वहाँ Paul आ जाता है। पहले तो Paul ने पीछे से मॉन्स्टर्स को पकड़कर थॉमस को उसके चंगुल से छुड़ाया और फिर चाकू से उसे बुरी तरह घायल कर दिया। इससे थॉमस की जान तो बच गई। अब परेशानी ये थी कि रात काफी हो चुकी है, वो घने जंगल में थे और रात में मॉन्स्टर्स घूमते हैं। ऐसे में यहाँ से निकलना खतरे से खाली नहीं है। उसी समय उन्हें अपने आसपास एक और मॉन्स्टर्स की आवाज़ आती है। घबराहट से उनका कुत्ता और भी जोर जोर से भौंकने लगता है। Paul जल्दी से अपने आसपास के कुछ पेड़ों की टहनियाँ इकट्ठा करके उससे एक मसाल बना लेता है। उसे एहसास होता है कि जिस दरार में वो लोग अभी हैं उसके ठीक ऊपर ही वो मॉन्स्टर्स हैं। ये मॉन्स्टर्स उस दरार के ऊपर से मिट्टी डालकर उसे बंद करने लगते हैं। Paul के पास अब अपनी जान बचाने का कोई और रास्ता नहीं था, इसीलिए मॉन्स्टर्स को डराने के लिए उसने अपना बनाया हुआ मसाल दरार के एक छोटे से छेद में फेंक दिया। ये देखकर मॉन्स्टर्स गुस्से में आ जाते हैं। मॉन्स्टर्स अब दरार के अंदर आने की कोशिश करते हैं। ये देख के Paul अपने पास रखे कुछ छोटे क्रैकर्स से वहाँ ब्लास्ट कर देता है, जिससे वो खुद भी घायल हो जाता है और वो दोनों उसी दरार में फंस जाते हैं। उधर घर पर जोसेफ को भी मॉन्स्टर्स की आवाजें आ रही थी। वो एक कुर्सी को रस्सी से बांधकर उसे दरवाजे के सामने लगाकर बैठ जाता है, लेकिन अचानक उसकी आंख लग जाती है। लेकिन मॉन्स्टर्स अपना शिकार कैसे छोड़ सकता है? वो तो दरवाजे के एक छोटे से छेद से जोसेफ पर नजर रख रहा था। उसे सोता देख मॉन्स्टर ने दरवाजे से लकड़ी का टुकड़ा हटा दिया और फिर जोसेफ को गौर से देखने लगा, ये चेक करने के लिए कि वो सच में सो रहा है या नहीं। अपने नाखून को एक छड़ी की तरह लंबा करके उसके मुंह के पास ले जाता है, लेकिन जोसेफ तो सो रहा था तो उसने कोई रिएक्शन नहीं दिया। मॉन्स्टर समझ गया कि वो वाकई सो रहा है, इसीलिए मॉन्स्टर दरवाजा खोलकर अंदर आ गया। मॉन्स्टर के अंदर आते ही जोसेफ ने अपनी कुर्सी से बंधी रस्सी खींच ली और एक सेकंड से भी कम समय में ऊपर से एक पिंजरा नीचे आके गिरता है और मॉन्स्टर उसमें कैद हो जाता है। दरअसल जोसेफ सोया नहीं था, वो बस सोने की एक्टिंग कर रहा था उस मॉन्स्टर को पकड़ने के लिए। वो तुरंत उस मॉन्स्टर को एक काले कपड़े से ढक देता है। इसी तरह सुबह हो चुकी थी। उसे अब तक Paul और थॉमस के बारे में कुछ भी पता नहीं चला था, इसीलिए वो उन्हें ढूंढने के लिए निकलता है। तभी उसे उनका कुत्ता दिखाई देता है।
जो उसे Paul और थॉमस तक ले जाता है। उधर सुबह होते ही थॉमस दरार से निकलने की कोशिश करता है, जिसके बाद वो किसी तरह से अपने साथ घायल Paul को उस दरार से बाहर निकाल लेता है। तभी दूर से उसे जोसेफ की गाड़ी की आवाज़ सुनाई देती है। वो दौड़कर जोसेफ के पास पहुँचता है। दोनों भाई मिलकर घायल Paul को घर ले आते हैं। Paul को अब इलाज की बहुत ज़रूरत थी। वो इसी बारे में बातें कर ही रहे थे कि थॉमस की नज़र उस पिंजरे पे पड़ती है, जिसके अंदर मॉन्स्टर कैद था और काला कपड़ा हटाते ही रोशनी से मॉन्स्टर परेशान होने लगता है। जोसेफ उन्हें पिछली रात की घटना के बारे में बोलता है। साथ ही वो ये भी बोलता है कि वो इस मॉन्स्टर पे कुछ स्टडी करना चाहता है। थॉमस भी पिछली रात अपने ऊपर हुए मॉन्स्टर के हमले के बारे में बोलता है। सारी बातें सुनने के बाद जोसेफ बोलता है कि अगर आपने सच में धमाका किया है तो वो मॉन्स्टर बदला लेने जरूर आएंगे। लेकिन थॉमस को जोसेफ की बातें बिल्कुल बेतुकी लग रही थी और जोसेफ के बार बार रोकने पर भी वो अपने घर पे रखे हुए मॉन्स्टर का पिंजरा खोल देता है। रोशनी से घबराकर मॉन्स्टर यहाँ वहाँ भागने लगता है। मॉन्स्टर को देख के उनका कुत्ता भी भौंक रहा था और मॉन्स्टर अचानक थॉमस और जोसेफ पे हमला कर देता है। थॉमस बिना देरी के अपनी कुल्हाड़ी से उस मॉन्स्टर का गला धड़ से अलग कर देता है, लेकिन जोसेफ उसे अभी भी बचाना चाहता था क्योंकि वो इन मॉन्स्टर पे कुछ एक्सपेरिमेंट करना चाहता था। इसीलिए उसने इस मरे हुए मॉन्स्टर को उठा के अपने बेसमेंट में ले गया। उसने मॉन्स्टर पे research करने के लिए उस पर बहुत सारे कट लगाए, लेकिन वो अब भी नहीं समझ पा रहा था कि ये क्या चीज़ है, ये इंसान है या जानवर, उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। उसी समय उसके पास थॉमस आता है। थॉमस Paul को रोज के घर ले जाना चाहता है। उसे लगता है कि ये लोग वहाँ सेफ रहेंगे और Paul को वहाँ इलाज भी मिल जाएगा, लेकिन जोसेफ को उन पर भरोसा नहीं है। उसे लगता है कि इस सिचुएशन में शायद वो उनकी मदद नहीं करेंगे, लेकिन थॉमस के ज्यादा जोर देने पर ये लोग Paul को गाड़ी में बिठाकर रोज के घर ले जाते हैं और जैसा कि जोसेफ ने सोचा था ठीक वैसा ही हुआ। रोज की फैमिली ने उनकी मदद करने से साफ इनकार कर दिया क्योंकि वो तीन थे और उनके पास इतना खाना और मेडिसिन नहीं है कि वो तीनों को रख सके। लेकिन हाँ, थॉमस अगर चाहे तो वो यहाँ रुक सकता है क्योंकि वो अक्सर उनके यहाँ आता है और उनके फार्म के काम में मदद भी करता है। थोड़ा सोचने के बाद जोसेफ ने भी वहीं रहने का डिसाइड कर लिया। वो रोज के डैड को पकड़कर एक तरफ ले गया और उसे रात में Paul द्वारा किए गए ब्लास्ट के बारे में बताता है। ये सुनकर रोज के डैड भी चौंक गए। उन्होंने जोसेफ से कहा कि वो इस शहर को छोड़कर कहीं और चले जाए क्योंकि ये मॉन्स्टर बहुत खतरनाक है, वो बदला लेने जरूर आएंगे। जोसेफ को ये बात समझ में आ गई थी। जोसेफ रोज के डैड की बात सुनकर वापस लौटने लगता है, लेकिन उसे थॉमस पे बहुत गुस्सा आ रहा था क्योंकि उसी की वजह से Paul की यह हालत हुई है और इस बात पर दोनों के बीच एक बार फिर से झगड़ा शुरू हो जाता है। लेकिन जब थॉमस को लगता है कि वो गलत है तो वो खुद ही शांत हो जाता है। जोसेफ वापस अपनी गाड़ी में आकर बेहोश Paul को लेकर वहां से चला जाता है। वहीं थॉमस रोज के परिवार के साथ वहीं रह गया। यहाँ थॉमस को अच्छा खाना खाने को मिला और जब जोसेफ Paul के साथ अपने घर वापस जा रहा था तब वो नोटिस करता है कि बहुत सारे जानवर बहुत तेजी से भाग रहे हैं, यानी कि मॉन्स्टर्स जमीन के नीचे ही घूम रहे थे। और जैसे ही वो घर के पास पहुंचता है उसे अपने घर के पास एक दरार दिखाई देती है। वो समझ गया कि ये दरार उन्हीं मॉन्स्टर्स ने बनाई है, यानी उसकी सोच बिल्कुल सही थी कि ये मॉन्स्टर्स बदला लेने के लिए आए हैं।
और अब उसे भी हमले के लिए तैयार होना पड़ेगा। सबसे पहले वो Paul को एक सुरक्षित जगह ले गया, फिर घर के सारे दरवाजे और खिड़कियों को बंद करने के बाद घर की सारी चीज़ों को इकट्ठा करने लगा और इसी बीच वो घर के अंदर बनी एक दरार में अचानक गिर गया। जोसेफ समझ गया कि मॉन्स्टर ज़मीन के नीचे से एक सुरंग बनाकर उसके घर तक पहले ही पहुँच चुके हैं। उधर रोज़ के किचन में थॉमस कुछ ढूंढ रहा था, तभी रोज़ वहाँ आती है। थॉमस रोज़ को समझाता है कि वो चोर नहीं है, उसे बस अपने डैड की फ़िक्र हो रही थी, इसीलिए वो उनके लिए मेडिसिन ढूंढ रहा है। उसकी परेशानी को देखते हुए रोज़ ने उसे मेडिसिन दे दी। थॉमस इमोशनल होकर उसे गले से लगा लेता है। इसके बाद वो मेडिसिन लेकर अपने डैड के पास जाता है, लेकिन ये सारी घटना उनका एक नौकर देख लेता है। इसीलिए जैसे ही वो बाहर निकलता है, उस नौकर ने उस पर बंदूक तान दी। थॉमस उसे समझाने की कोशिश कर रहा था कि यह मेडिसिन उसे रोज़ ने खुद ही दी है, उसने कुछ नहीं चुराया, पर यहाँ कोई उसकी बात सुनने को तैयार नहीं था। उन्होंने थॉमस को पकड़ के अपने बेसमेंट में बाँध दिया और दूर खड़े एक आदमी ने उस पर बंदूक तान रखा था। वो उसे गोली मारने ही वाला था कि अचानक उसके नीचे की ज़मीन में दरार आ गई और वो आदमी नीचे गिर गया। जब दूसरा आदमी उसे देखने के लिए गया, उसी समय उस दरार से एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर निकल के आया। इस मॉन्स्टर की आवाज़ सुनकर रोज के पेरेंट्स भी जाग गए। रोज के डैड ने मोमबत्ती जलाई और जैसे ही वो वापस मुड़कर दरवाज़ा खोलने लगे, तुरंत ही एक मॉन्स्टर ने उन पर हमला कर दिया और दोनों को मार दिया। ये मॉन्स्टर इतना खतरनाक था कि वो उसे संभाल नहीं पाए। उनके हाथ की मोमबत्ती वहीं गिर गई और घर के पर्दों ने आग पकड़ ली। आग की रोशनी देखकर मॉन्स्टर वहाँ से भाग गए। रोज अपने कमरे से ये आवाज़ें सुन रही थी। वो इस बात से अभी भी बेखबर है कि उसके पेरेंट्स अब ज़िंदा नहीं हैं। आवाज़ बंद होते ही रोज अपने कमरे से बाहर निकलती है, ये देखने के लिए कि आखिर हुआ क्या है। बाहर निकलते ही उसे चारों तरफ़ खून ही खून दिखाई देता है। उसके सामने उसके पेरेंट्स की लाश थी और था वो मॉन्स्टर। घर के दूसरे हिस्से में जहाँ नौकरों ने थॉमस को बांधा था, मॉन्स्टर ने वहाँ सभी लोगों को मार दिया है और अब वो थॉमस की तरफ़ बढ़ रहा था। किसी तरह अपने आप को छुड़ाकर वो पीछे की तरफ़ भागने की कोशिश कर रहा था, पर वो अपनी इस कोशिश में नाकाम रहा। अब मॉन्स्टर उसे मारने के लिए ठीक उसके सामने खड़ा था। ठीक उसी समय रोज हाथ में बंदूक लेकर वहाँ आ गई और उसने मॉन्स्टर पे गोली चला दी। दोनों वहाँ से निकलते हैं। बाहर आने पर वो देखते हैं कि रोज का पूरा घर जल चुका था। रोज ने उसे बताया कि उसके पेरेंट्स भी मारे गए। ये सुनकर थॉमस को बहुत दुख हुआ। दोनों अब थॉमस के घर जाने का डिसाइड करते हैं। दूसरी तरफ़ जोसेफ अभी भी उन मॉन्स्टर से लड़ने की प्लानिंग कर रहा है। जितने भी गड्ढे उनके घर में उस मॉन्स्टर ने बनाए थे, जोसेफ अपने घर के फर्नीचर से उन गड्ढों को भर चुका था। अपनी पूरी तैयारी के बाद वो अपने बेहोश पड़े डैड के सर पर किस करता है और मॉन्स्टर के साथ जंग के लिए बाहर निकलता है। तभी अचानक उसके दरवाजे की छोटी खिड़की खुलती है। अगले ही पल वो थॉमस और रोज को देखता है। अपने भाई को सामने देखकर जोसेफ थोड़ा रिलैक्स फील करता है। अभी वो लोग यही बातें कर रहे थे कि अचानक उनके पीछे से Paul की आवाज़ आती है, जिसे होश आ चुका था। ये दोनों उसको होश में आता देख बहुत खुश होते हैं।
थॉमस Paul को मेडिसिन देता है जो वो रोज के घर से लेकर आया था। Paul उन्हें बोलता है कि तुम आखिरी वक्त तक लड़ना। जोसेफ थॉमस और रोज के साथ अपना प्लान शेयर करता है और ये लोग अपने पास मौजूद सारा गैस और पेट्रोल को इकट्ठा करना शुरू कर देते हैं। इसके बाद वो घर में जगह जगह पेट्रोल छिड़कते हैं और गैस सिलेंडर रख देते हैं। वो अपनी एक पुरानी फ्रीजर को भी घर के बिल्कुल बीच में रख देते हैं। रोज भी यहाँ बची हुई खिड़कियों को बंद कर रही थी। इसके बाद ये सभी छोटे छोटे क्रैकर्स, माचिस और ऐसी चीजें जिनसे आग लगाई जा सकती थी, अब उसे अपने घर के अंदर भर देते हैं। उनकी सारी तैयारी हो चुकी थी। वो देखते हैं कि मॉन्स्टर के बनाए हुए जिस गड्ढे को उन्होंने फर्नीचर से कवर किया था, वो फर्नीचर हिलने लगा था, यानी यहाँ पे मॉन्स्टर आ चुका है। और दूसरी तरफ जिस रूम में Paul है, वहाँ भी मॉन्स्टर्स की आवाजें आने लगी है। एक मॉन्स्टर चिमनी से Paul के कमरे में घुसता है। दूसरी तरफ एक छोटे से छेद से एक मॉन्स्टर घर के अंदर पहुंचता है। थॉमस ने पीछे से उस पर हमला कर दिया, पर ये मॉन्स्टर मरा नहीं, बल्कि उसने थॉमस पर हमला कर दिया। इससे पहले कि मॉन्स्टर थॉमस को मारता, थॉमस ने उसके सिर पर हमला करके उसे ढेर कर दिया। उसी वक्त एक और मॉन्स्टर रोज पर हमला करने आया। अपनी जान बचाने के लिए रोज ने उसे गोली मार दी। उधर Paul भी खून से लथपथ बाहर निकला। उस पर भी मॉन्स्टर ने हमला किया था, पर वो भी मॉन्स्टर को मारने में कामयाब हो गया। एक के बाद एक कई मॉन्स्टर आते रहे। Paul उन पर गोलियां चलाता रहा, पर वो जितने मॉन्स्टर्स मारते बाहर से और आ जाते। Paul की गोलियां खत्म हो चुकी थी। अब वो अपने हथियार से मॉन्स्टर्स को मार रहे हैं, पर उनकी संख्या बढ़ती ही जा रही थी। जान बचाने के लिए Paul ने उनसे प्लान पर काम करने को कहा। तीनों लोग उस फ्रीजर में घुस गए जिसे वो घर के अंदर लेकर आए थे। इसके बाद Paul ने पूरे घर में आग लगा दी। लकड़ी के फर्नीचर और हर तरफ फैले पेट्रोल की वजह से घर बम की तरफ फट गया। इस धमाके में कई मॉन्स्टर्स मारे गए। फ्रीजर काफी देर तक हिलता रहा और जब फ्रीजर रुका तो उन्हें लगा कि शायद कोई नहीं बचा होगा। वो फ्रीजर से बाहर निकलकर Paul को ढूंढते हैं। उन्हें Paul कहीं भी नजर नहीं आता है। जैसे ही जोसेफ ने लकड़ी का एक टुकड़ा उठाया, नीचे से एक मॉन्स्टर जो इस वक्त भी जल रहा था उन पर हमला करने आ गया। बचने के लिए वो तुरंत घर से बाहर भागते हैं। बाहर आकर वो अपनी गाड़ी स्टार्ट करते हैं और वहां से भागने लगते हैं, पर जलते हुए मॉन्स्टर उनके पीछे आ रहे थे। वो आपस में मिलकर एक टायर का रूप ले लेते हैं। रोज उन पर गोली चला रही थी, पर ऐसा लग रहा था कि कोई भी गोली उन पर असर नहीं कर रही है। जैसे ही मॉन्स्टर का बना हुआ टायर उनके पास आता है, रोज ने उन पर अपनी बंदूक से हमला कर दिया और उनका टायर का स्ट्रक्चर बिखर गया। मॉन्स्टर इधर उधर बिखर कर मर गए, पर वो नहीं रुके, वो गाड़ी चलाते रहे। मीलों दूर जाने के बाद उन्होंने देखा कि मॉन्स्टर्स उनका पीछा नहीं कर रहे हैं। तब तीनों ने आसमान की तरफ देखा। उन्होंने आज पहली बार आसमान में तारों को चमकता हुआ देखा है। ये नज़ारा आज वो पहली बार देख रहे थे, क्योंकि हर रोज़ वो अंधेरा होने से पहले ही अपने आप को घर के अंदर बंद कर लिया करते थे। अब आखिरकार मॉन्स्टर्स खत्म हो चुके थे। सुबह जब वो वापस लौटे तो उन्हें वहाँ कुछ नहीं मिला। उन्होंने Paul और रोज़ के पेरेंट्स का फ्यूनरल करके वहाँ से कहीं दूर जाने का डिसाइड किया। उन्हें उम्मीद है कि अब उन्हें ऐसी लड़ाई नहीं लड़नी पड़ेगी। और इसी के साथ ही ये कहानी यहीं पे ख़त्म होती है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये कहानी कमेंट में ज़रूर बताएं और साथ ही ये बताना ना भूलें कि इसके बाद आप कौन सी मूवी की कहानी को सुनना चाहेंगे। अगर आपको हमारा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। जल्द ही मिलते हैं एक और मज़ेदार कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।